मॉर्निंग सभी को, कैसे हो आप लोग? Vinayak Nursing Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। चलिएगा स्टार्ट करते हैं पीडियाट्रिक का MCQ सेशन। स्टार्ट करते हैं पीडियाट्रिक का MCQ सेशन। पहला जो क्वेश्चन है वो आपके सामने आपके स्क्रीन पे, पहला क्वेश्चन है वो आपके सामने आपकी स्क्रीन पे, बहुत ही इजी लग रहा होगा क्वेश्चन कि component of ORS include, yes या नो के नीचे दिए हुए, नीचे जो भी ऑप्शन है उसमें से ओआरएस का कंपोनेंट कौन सा है? क्या बच्चों ओआरएस के अंदर कौन कौन से कंपोनेंट होते हैं? चलिए मैं आपको बता देता हूं, ओआरएस का जो कंपोनेंट है वो होता है NaCl होता है, KCl होता है, सोडियम क्लोराइड होता है, पोटेशियम क्लोराइड होता है, सोडियम सिट्रेट होता है, H2 होता है और शुगर होता है। तो इस जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? C is the correct answer. चलिए ओआरएस के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आप सभी लोगों से बच्चों कि ओआरएस की फुल फॉर्म आप मुझे कोई बता सकता है? फुल फॉर्म क्या होती है? फुल फॉर्म ओआरएस तो आप सभी लोग जानते होंगे ओआरएस की जो फुल फॉर्म होती है वो होता है ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन। ये आपने सुना है, मैं नहीं कह रहा हूं, ये जो आपने सुना है ये थोड़ा सा गलत है और ये सही कैसे होगा वो मैं आपको बताऊंगा। इसकी फुल फॉर्म होती है ओआरएस की, वो होती है बच्चों ओरल रिहाइड्रेशन रिहाइड्रेशन सॉल्ट। इसकी जो फुल फॉर्म होती है वो होती है ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट, यानी कि जो डिहाइड्रेट होता है बच्चों उसका वापस से रिहाइड्रेशन होना। यस या नो? जो डिहाइड्रेशन है उसको वापस से क्या करना, रिहाइड्रेट करना। तो इसकी फुल फॉर्म होती है ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट। समझ में आ गई बात? अब बात करते हैं, इसको अपन बोलते हैं ओआरएस, ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन, ऐसा आपने सुना है। तो अगर, अगर इसको, अगर आपको इसको, इसको अगर आप वाटर के अंदर, अगर आप इसको वाटर के अंदर मिक्स कर देते हैं तो ये क्या बन जाता है, सॉल्यूशन बन जाता है। यस या नो? अगर आप इसको वाटर में मिक्स कर देते हैं तो ये क्या बन जाता है, सॉल्यूशन बन जाता है। बाजार में जो पाउडर आता है बच्चों, बाजार में जो पाउडर आता है वो सोल्ट की फॉर्म में आता है। बाजार में जो पाउडर आएगा वो सोल्ट होगा, उसको ओरल रिहाइड्रेशन सोल्ट के नाम से जानेंगे। लेकिन अपन इसको वन लीटर वाटर के अंदर, वन लीटर वाटर के अंदर अगर अपन मिला देते हैं तो इसके बाद में वो सॉल्यूशन बन जाता है। जब जाके अपन इसको ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन के नाम से जानते हैं, जिसको आप क्या कहते हैं, ओआरएस कहते हैं। यस या नो? यहाँ तक कोई डाउट? अब बात आती है, पहला क्वेश्चन ये हो गया। दूसरा क्वेश्चन ये है कि अगर आपने वन लीटर वाटर के अंदर इसको मिला दिया और ये क्या बन गया, सॉल्यूशन बन गया। तो अगर ये सॉल्यूशन बन गया तो इसके बाद में, इसके बाद में सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन कई बार आया हुआ है कि इसका यूज कब तक कर सकते हैं, यूज विद इन 24 आवर। इसका जो आंसर जाएगा वो जाएगा use with in 24 hour, use within 24 hour. यानी आपने सॉल्यूशन को जब मिलाया है पानी के अंदर, जब इस सोल्ट को पानी में मिला लिया उसके बाद में ये सॉल्यूशन बन गया। जब जिस समय आपने मिलाया है वहां से लेके आप 24 आवर तक, आप 24 घंटे तक इसको क्या काम में ले सकते हैं, इस सॉल्यूशन को काम में ले सकते हैं। ये नो, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छोटी मोटी एग्जाम में बहुत बार पूछ लिया जाता है और ये कोई ताजुब की बात नहीं है कि एम्स जैसे लेवल पे नहीं पूछा जाए, कहीं भी क्वेश्चन कहीं पे भी आ सकता है। हर किसी एग्जाम में 2 4 5 क्वेश्चन थोड़े से इजी आते हैं बच्चों। यस या नो? तो इसको आप 24 आवर के अंदर यूज कर सकते हो। अब अपन बात कर लेते हैं इसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट आते हैं। ये आपका राइट आंसर सी हो गया। इसके अगर अपन कंपोनेंट की बात करते हैं, कंपोनेंट आपको समझ में आ गए। सबसे पहली बात इसके अंदर क्या होता है बच्चों, NaCl होता है। क्या होता है? NaCl, sodium chloride. जो आपका NaCl होता है वो 2.6 ग्राम होता है। कितना होता है? 2.6। बाद में सोडियम सिट्रेट होता है। क्या होता है? सोडियम सिट्रेट। जो आपका सोडियम सिट्रेट जो आपका है वो आपका प्यारे बच्चों होगा 2.9 ग्राम। सोडियम सिट्रेट है वो आपका कितना होगा? 2.9 ग्राम। Then आएगा KCl। Then क्या आएगा बच्चों? KCl। जो KCl है वो आपका होगा वहां पे 1.5 ग्राम। कितना होगा? 1.5 ग्राम। Then इसके बाद में इसमें होगी शुगर। क्या होगी बच्चों? शुगर। और शुगर होगी इसकी 13.5 ग्राम। ये नो, ये कंपोनेंट होते हैं और इतनी इतनी मात्रा के अंदर इसके अंदर ये सारी चीजें होती है। ये नो, यहां तो कोई दिक्कत, वापिस से समझ लीजिएगा, वापिस से समझ लीजिएगा। जो NaCl है वो 2.6 ग्राम होता है, सोडियम सिट्रेट जो होती है 2.9 ग्राम होती है, KCl जो है वो 1.5 ग्राम होता है, शुगर जो है 13.5 ग्राम होती है। यस या नो? यहां तक कोई दिक्कत। इसकी ओस्मोलैरिटी कितनी होती है? यस या नो? ORS की ओस्मोलैरिटी, ओस्मोलैरिटी कितनी होती है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन। ओस्मोलैरिटी कितनी, इसकी ओस्मोलैरिटी वो कितनी होती है? 245, 245 मिलीमोल पर लीटर। क्या बताया मैंने बच्चों? 245, 245 मिलीमोल पर लीटर। ये नो, ये होती है इसकी ओस्मोलैरिटी। समझ के बाद अगर, अगर यही ORS है, यही ORS है, ये क्वेश्चन आया हुआ है, यही जो ORS है, अगर ये माल न्यूट्रिशन, माल न्यूट्रिशन बेबी है या माल न्यूट्रिएंट जो बेबी है, अगर वही ओआरएस है जो माल न्यूट्रिएंट बेबी को देते हैं तो उसकी ओआरएस की जो ओस्मोलैरिटी है वो ज्यादा होगी, वो लगभग तीन सौ, थ्री हंड्रेड मिलीमोल पर लीटर होगी। यस या नो? ये इसलिए बता रहे हैं, ये आए हुए डाटा है, ये आए हुए डाटा है बच्चों। अगर माल न्यूट्रिएंट बेबी है, बच्चा है वो माल न्यूट्रिएंट है, और अगर उसको जो ओआरएस देते हैं उसके साथ में एक चीज और मिक्स करते हैं, उसके साथ में एक चीज और मिक्स करते हैं प्यारे बच्चों, और उसका नाम है जिंक। जिंक इसके अंदर ऐड करते हैं, और जिंक ऐड करने का मतलब यही होता है कि ये जो सोडियम जो है, ये जो सोडियम है इसका एब्जॉर्प्शन बढ़ा देता है। ये से नो, सोडियम का help of absorption, help of absorption, ये जो सोडियम का, सोडियम का एब्जॉर्प्शन बढ़ाने के काम में आता है जिंक। ये से नो, अगर बॉडी में सोडियम का एब्जॉर्प्शन बढ़ा, आपको पता होना चाहिए कि सोडियम वाटर का क्या होता है, दोस्त होता है। जैसे ही सोडियम का, जैसे ही सोडियम का एब्जॉर्प्शन बढ़ा बच्चों, तो वहां पे बॉडी के अंदर क्या हो जाएगा, वाटर का एब्जॉर्प्शन भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। और अपने को डिहाइड्रेशन में करना ही क्या होता है, फ्लूइड को रोकना ही तो होता है बॉडी के अंदर, फ्लूइड के अंदर, बॉडी के अंदर फ्लूइड को क्या करना होता है, रोकना होता है। तो ये सारी चीजें थी किसके बारे में, ओआरएस के बारे में। ओआरएस से रिलेटेड क्या क्वेश्चन आते हैं वो भी बता दिए, इसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट होते हैं, कितने कितनी संख्या में मात्रा में होते हैं, वो सारी चीजें अपन ने बता दी थी। ओआरएस को कब तक यूज करना चाहिए, उसकी ओस्मोलैरिटी कितनी होती है, ये थोड़ा सा डिफरेंट है जो आया हुआ है। अगर माल न्यूट्रिएंट बेबी को क्वेश्चन में ये लिखा हुआ जाए कि माल न्यूट्रिएंट बेबी है, और माल न्यूट्रिएंट बेबी को अगर आप ओआरएस दे रहे हो उसकी ओस्मोलैरिटी कितनी है, तो उसकी ओस्मोलैरिटी लगभग 300 के आसपास का जो ऑप्शन मिलेगा आपको उसको राइट आंसर करना है। और अगर वहां पे ये पूछ लिया जाएगा कि माल न्यूट्रिएंट बेबी को जो ओआरएस देते हैं उसके अंदर किस चीज को एडिशनली मिलाते हो आप, तो वहां पे आपका राइट आंसर क्या जाएगा, जिंक जाएगा। Because help of absorption, help of absorption को क्या करता है भाई, एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है किसकी, सोडियम के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है, और सोडियम के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है तो वाटर वहां पे रुकता है, वाटर वहां पे रुकता है। ये चीज आपको, मतलब मैं आपको एक कंसेप्ट समझाऊं कि जो सोडियम है वो वाटर का दोस्त होता है, लेकिन वाटर सोडियम का दुश्मन होता है। आप बोलोगे ऐसे कैसे हो सकता है? मैं आपको बता दूं कि सोडियम वाटर का दोस्त इसलिए होता है बच्चों, जैसे ही कोई भी चीज अपने बॉडी के अंदर अगर वाटर की कमी होती है तो अपन उसको सोडियम ले लेते हैं, तो सोडियम क्या करता है, वाटर को रोक लेता है, वाटर को रोक लेता है, बाइंड कर लेता है, इसका मतलब सोडियम वाटर का दोस्त होता है। लेकिन बॉडी में किसी भी जगह पे, किसी भी जगह पे अगर इडिमा वगैरह की कंडीशन है, अगर इडिमा वगैरह की कंडीशन है, अगर वहां पे, अगर वहां पे अगर वहां पे आप सीरम इलेक्ट्रोलाइट का सैंपल लेके अगर वहां पे आप जांच करोगे तो वहां पे आपको सोडियम का लेवल डिक्रीज मिलेगा। तो इससे ये पता चलता है कि जहां पे पानी चला जाता है तो सोडियम को बाहर निकाल देता है, लेकिन सोडियम क्या कोशिश करता है, पानी को रोकने की कोशिश करता है। तो सोडियम का पानी दोस्त है, लेकिन पानी सोडियम का क्या है, दुश्मन है। यस या नो, समझ में आ गई बात। चलिए पहला क्वेश्चन अपना हो गया है। नेक्स्ट वन बात करते हैं the most common clinical type of cerebral palsy seen in children. ये क्या कह रहा है कि जो सेरेब्रल पाल्सी है चिल्ड्रेन के अंदर किस टाइप की जो सेरेब्रल पाल्सी है वो पाई जाती है। यस या नो। आपको सबसे पहले मैं बता दूं कि जो सेरेब्रल पाल्सी जो है वो नॉन प्रोग्रेसिव है। क्या है बच्चों? Non progressive, non progressive central nervous system disorder. CNS का मतलब आप समझ रहे हैं। तो ये क्या है, non progressive central nervous system का डिसऑर्डर है। यस या नो। अब वहां पे देखिए इसका जो राइट आंसर जाएगा this is the spastic cerebral palsy, ये मोस्ट कॉमनली पाया जाता है। तो ये सारी प्रकार की पाल्सी उसमें पाई जाती है, उसमें स्पास्टिक भी होती है, एथेटोइड भी होती है, अटेक्सिया भी होता है और मिक्स प्रकार की होती है। यस या नो। इसको डिस्काइनेटिक के नाम से जानते हैं, डिस्काइनेटिक के नाम से भी इसी को जानते हैं। यस या नो। जो एथेटोइड है उसी को डिस्काइनेटिक के नाम से जानते हैं। जो मोस्ट कॉमन पूछा है, होने को सारी होती है, इसमें मोस्ट कॉमनली होती है वो स्पास्टिक सेरेब्रल पाल्सी पाई जाती है। वहां पे स्पास्टिक सेरेब्रल पाल्सी पाई जाती है मोस्ट कॉमन की अगर बात करें, इसका राइट आंसर ए हो गया बच्चों। अब अपन इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल से स्टडी करते हैं। Most commonly seen, most common seen वो होती है स्पास्टिक। कौन सी होती है? स्पास्टिक। तो जो स्पास्टिक सेरेब्रल जो पाल्सी होती है वो लगभग 65% होती है। टोटल का कितना हुआ? 65%। इसका मतलब क्या है, मोस्ट कॉमन है। मैंने यही कहा कि मोस्ट कॉमन जो होती है वो कौन सी होती है, ये होती है। और इसके साइन एंड सिम्टम, अगर इस, अगर इसका स्पास्टिक का होता है तो उसके अंदर मेनली होता है पैरालिसिस। क्या होता है? पैरालिसिस। और पैरालिसिस के अंदर भी इसके अंदर पैराप्लेजिया, क्वाड्रिप्लेजिया, पैराप्लेजिया, क्वाड्रिप्लेजिया, हेमीप्लेजिया, ये आपके लिए होमवर्क है। What is the quadriplegia, hemiplegia and paraplegia, ये सारी चीजें, ये जो एक तरीके से इसका साइन एंड सिम्टम मानो आप। अगर किसी को स्पास, अगर किसी को स्पास्टिक टाइप का होता है तो उसके अंदर पैरालिसिस देखने को मिलता है, और पैरालिसिस में उसको पैराप्लेजिया भी, क्वाड्रिप्लेजिया भी, हेमीप्लेजिया सारे देखने को मिलते हैं। ये तो हो गई थी मोस्ट कॉमन की बात। दूसरी थी डिस्काइनेटिक।
डिस्काइनेटिक की बात थी, यस या नो। सेकंड में जो अपना जो था डिस्काइनेटिक, ये सेकंड मोस्ट है, ये लगभग तीस परसेंट होते हैं। कितना होता है? लगभग तीस परसेंट होता है, जिसके अंदर बॉडी के मूवमेंट डिस्टर्ब होते हैं। क्या होते हैं? मूवमेंट जो होते हैं वो डिस्टर्ब होते हैं। मूवमेंट क्या होते हैं बच्चों? डिस्टर्ब होते हैं, यस या नो। और अगर नेक्स्ट वन की बात करें, थर्ड वन की बात करें, वो क्या, वो होता है अटैक्सिक। क्या होता है? ये होता है आपका अटैक्सिक। ये सेरेबेलम को अफेक्ट करता है। ये किसको अफेक्ट करता है? अफेक्ट ऑन सेरेबेलम। सेरेबेलम तो ये आपको पता है कि सेरेबेलम का, बेलम का मतलब होता है बैलेंस से, तो ये किसको अफेक्ट करेगा? पोस्चर को। ये किसको अफेक्ट करेगा? पोस्चर को अफेक्ट करेगा। यस या नो। ये अफेक्ट किसको करेगा बच्चों? पोस्चर को अफेक्ट करेगा। तो ये था आपका किसके बारे में? सेरेब्रल पाल्सी के बारे में। तो मोस्ट कॉमन था वो स्पास्टिक टाइप का वहां पे होना चाहिए। यस या नो। यहां तो कोई डाउट। नेक्स्ट वन क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Initial nursing assessment of, uh, assessment to an infant suffering from acute diarrhoea. वो क्या कर रहा है? एक्यूट डायरिया से सफर कर रहा है, डिहाइड्रेशन। यस या नो। तो आपको क्या करना है? आपको करना है कि nursing assessment to an infant, अगर कोई डायरिया और डिहाइड्रेशन है तो आपका जो nursing असेसमेंट है क्या एक्यूट, कि भाई इसको एक्यूट डायरिया और डिहाइड्रेशन है तो कौन सी चीज इसमें से है, कौन सा असेसमेंट इसमें से करो जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि एक्यूट डायरिया एंड डिहाइड्रेशन। तो इसका राइट आंसर जाएगा वो जाएगा स्किन टर्गर। यस या नो। राइट आंसर क्या जाएगा? Skin turgor. ओके, अब अपन इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात इसका बात कर लेते हैं कि डायरिया क्या होता है। सबसे पहली बात, जब बात आई यहाँ पे डायरिया की, तो मैं बात करूं डायरिया क्या होता है। डायरिया क्या होता है? डायरिया होता है बच्चों लूज स्टूल। क्या होता है? Loose stool. जो लूज स्टूल है वो more than three time, loose stool pass more than three time in a day. एक दिन के अंदर अगर बेबी जो है वो लूज स्टूल पार्क मतलब पास करता है तो उसको क्या बोलते हैं? डायरिया कैटेगरी में बोलते हैं। यहां पे देखिएगा, मेरा जो लिखाने का पर्पज उसमें साफ साफ लिखा हूं मैं यहाँ पे कि नोट नाइट, यानी कि इसके अंदर नाइट का जो टाइमिंग है बारह घंटे वो उसमें इंक्लूड नहीं है, सिर्फ डे टाइम है। यानी बात ऐसे हुई कि बारह घंटे के अंदर अगर कोई बेबी लूज स्टूल पास करता है वो भी तीन टाइम से ज्यादा, तो इस कंडीशन को क्या बोला जाता है? इस कंडीशन को बच्चों डायरिया बोला जाता है। ये नो। अब डायरिया है वो आपका दो प्रकार से होता है, इसका तो आपको पता है राइट आंसर बी हो गया। तो डायरिया है वो दो प्रकार से होता है। पहला है बच्चों एक्यूट, यस या नो, एक्यूट डायरिया, और नेक्स्ट में आता है क्रोनिक।
क्रोनिक। ये नो, पहला क्या है? एक्यूट है, और दूसरा क्या है? क्रोनिक है। ये नो, जो एक्यूट है वो up to seven days, up to seven days कि सात दिन के अंदर अंदर का अगर कोई डायरिया है तो उसको एक्यूट डायरिया के नाम से मानते हैं। ये नो, क्रोनिक वाला है उसके अंदर आता है मोर देन फोर्टीन डेज, अगर चौदह दिन से ज्यादा, अगर मोर देन फोर्टीन डेज का अगर डायरिया है तो उसको किस नाम से जाना जाता है? क्रोनिक के नाम से जाना जाता है। ये या नो। अगर जो एक्यूट डायरिया है वो किसी इन्फेक्शन से हो सकता है, इसका क्या कोज होगा? इसका कोज होगा इन्फेक्शन, और इन्फेक्शन में मेन कोज आपको पता है वो होता है रोटा वायरस। क्या होता है? Rota virus. अरे एक एक चीज इंपॉर्टेंट है, ये भी क्वेश्चन बार बार आया हुआ है, ये या नो। या फिर दूसरा रीजन क्या हो सकता है, कोई आपने एंटीबायोटिक दी है, आपने ये चीज सुनी होगी कि एंटीबायोटिक की वजह से भी डायरिया होता है, या फिर आपने कोई एंटीबायोटिक दी है, तो इन दोनों कंडीशनों की वजह से, इन दोनों की वजह से जो होता है वो एक्यूट डायरिया होता है। और अगर अपन क्रोनिक की बात करें तो होता है inflammatory bowel disease, inflammatory bowel disease मतलब ये हुआ कि यहाँ पे कोई ना कोई समस्या, कोई ना कोई डिजीज यहाँ पे होती है, ये या नो। या फिर माल एब्जॉर्प्शन सिंड्रोम, माल एब्जॉर्प्शन का मतलब वहां पे एब्जॉर्प्शन हो ही नहीं रहा है, malabsorption syndrome, malabsorption syndrome, malabsorption syndrome, ये कंडीशन होगी तो उस कंडीशन की वजह से भी आपको क्या देखने को मिलेगा, क्रोनिक डायरिया वहां पे देखने को मिल सकता है। अब अपन बात करते हैं इसके कोज की। अगर अपन डायरिया के कोज की बात करें और कोज के अंदर बच्चों मैं अगर बैक्टीरियल कोज की बात करूं, किस कोज की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, बैक्टीरियल कोज की बात करूं। बैक्टीरियल कोज के अंदर मोस्ट कॉमन जो होता है वो होता है ई कोलाई। कौन सा होता है बैक्टीरियल के अंदर? E coli. आप कहोगे रोटा वायरस, वो तो वायरस है। अगर मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ, जिसमें बैक्टीरियल या वायरल दोनों में किसी का भी नाम नहीं दिया हो, डायरेक्टली आपसे मोस्ट कॉमन कॉज पूछे बच्चों, तो उसका तो आंसर रोटा वायरस ही जाएगा छोटे बच्चों के अंदर। समझ में आ गई? लेकिन अगला वहां पे लिख दे कि बैक्टीरियल का कॉज क्या है, बैक्टीरिया का कॉज कौन सा है, तो वो होता है ई कोलाई। ये से दूसरी बात आती है vibrio cholera, vibrio, ये से नो विब्रियो, विब्रियो कोलेरी, ये से नो, मतलब इसकी वजह से भी होता है। इसके बाद में होता है साल्मोनेला, साल्मोनेला टाइफी, साल्मोनेला टाइफी इसकी वजह से भी होता है। देन किसकी वजह से होता है बेटो, देन किसकी वजह से होता है, मतलब सीजेला की वजह से भी, सीजेला की वजह से भी होता है। ये इसके कोज थे। आपको पता है कि कोलेरा के अंदर, कोलेरा के अंदर राइस वाटरी स्टूल देखने को मिलता है। कौन सा? राइस वाटरी स्टूल देखने को मिलता है। साल्मोनेला टाइफी के अंदर पी, पी सूप स्टूल, ये से नो ये आप भी जानते हैं, पी सूप स्टूल देखने को मिलता है, पी सूप स्टूल देखने को मिलता है। और सेजेला की वजह से डिसेंट्री होती है। ये से नो क्या होती है? सेजेला की वजह से डिसेंट्री होती है। सेजेला की वजह से क्या हो जाती है बच्चों? डिसेंट्री होती है। तो यह, ये तो बात हो गई थी इसके बारे में। अब अपन बात करें, देखिए अपना क्वेश्चन था वो डिहाइड्रेशन से रिलेटेड था। अपना जो क्वेश्चन था वो डिहाइड्रेशन से रिलेटेड था। माइल्ड डिहाइड्रेशन, माइल्ड डिहाइड्रेशन देखा जाए तो मैं किसकी बात कर रहा हूं? मैनेजमेंट की बात कर रहा हूं। किसकी बात कर रहा हूं? डिहाइड्रेशन के बच्चों मैनेजमेंट की बात कर रहा हूं। जो माइल्ड प्रकार का जो डिहाइड्रेशन है वो दो से पांच परसेंट टोटली बॉडी का two to five percent body fluid loss, body fluid loss. अगर टोटल बॉडी का दो से पांच परसेंट तक अगर फ्लूइड लॉस हो जाता है तो इस कंडीशन के अंदर, इस कंडीशन को माइल्ड डिहाइड्रेशन बोलते हैं। और इसका जो, इसका जो मैनेजमेंट होता है बच्चों, इसका जो मैनेजमेंट होता है वो क्या होता है? ओआरएस। ओआरएस ही इसका एकमात्र क्या होता है? मैनेजमेंट होता है। अब अपन को ओआरएस किस तरीके से देना है, जैसे एज पे अपन बात करें तो अगर बच्चे की एज है वो लेस देन 24 मंथ है, यानी, यानी कि जो बच्चा है, यानी कि जो बच्चा है वो दो साल से छोटा है, ये से नो दो साल से छोटा है तो उसको पचास से, पचास से सौ एम एल पर लूज स्टूल। देखिए इसमें और कोई ऑप्शन नहीं है, ये ध्यान देना कि इस तरीके से दिलाते हैं कि पर लूज स्टूल, यानी एक बार उसको लूज स्टूल पास हुआ तो उसके एवज में उसको पचास से सौ M L, fifty to hundred M L आपको एक बार में लूज स्टूल के साथ में ये देना है। ये से ना। दूसरी बात, अगर बेबी की एज है टू टू टेन ईयर है, दो से दस साल तक के बीच का बच्चा है, तो उसको आप हंड्रेड से, उसको आप हंड्रेड से two hundred M L O R S देते हैं। हंड्रेड से एम एल टू, हंड्रेड से two hundred M L O R S देते हैं लूज स्टूल के साथ। यानी कि एक बार लूज स्टूल हुआ, ए, एक बार लूज स्टूल हुआ तो अगर बच्चे की उम्र दो साल से कम है तो पचास से सौ एम एल दे दो उसको, और बच्चा दो से दस साल के बीच में है तब उसको आप सौ से दो सौ एम एल दे दो वहां पे लूज स्टूल के साथ में आपको वहां पे देना है। पहला हो गया माइल्ड डिहाइड्रेशन और दूसरा हुआ बच्चों मॉडरेट, मॉडरेट डिहाइड्रेशन। तो जो मॉडरेट जो प्रकार का जो डिहाइड्रेशन है, मॉडरेट प्रकार का जो डिहाइड्रेशन, उसके अंदर छह से नौ percent, six to nine percent body fluid loss होता है, बॉडी फ्लूइड लॉस होता है। समझ में आ गई? बॉडी फ्लूइड लॉस होता है, उसको कौन सा बोलेंगे अपन? मॉडरेट टाइप का बोलेंगे, ये से नो मॉडरेट टाइप का बोलेंगे। इसके अंदर भी देखिएगा, इसमें अगर एज है वो फोर मंथ से कम हो तो अलग बात है। इसमें देखो तीन चीजें देखने को मिलेगी अपने को, इसमें तीन चीजें देखेंगे। पहली बात अपन यहाँ पे क्या देख रहे हैं, सबसे पहले बच्चों एज देख रहे हैं, नेक्स्ट वन अपन वेट देखेंगे, क्या देखेंगे? वेट देखेंगे। नेक्स्ट वन अपन ओआरएस देखेंगे कि कितनी क्वांटिटी में दें। जैसे नो इसका जो ट्रीटमेंट है वो इस हिसाब से दिया जाता है। अगर मैं एज की बात करूं, चार महीने से छोटा बच्चा है और अगर उसका वेट है, आपको पता है लेस देन, उसका जो वेट है वो लेस देन फाइव के जी है, लेस देन फाइव के जी है, तो उसको आपको ओआरएस कितना देना है, दो सौ से चार सौ एम एल, दो सौ से चार सौ एम एल पर डे रोज का, दो सौ से चार सौ एम एल पर डे वहां पे आपको देना है। अगर बेबी है वो चार से ग्यारह मंथ का है, अगर जो बेबी है वो चार से ग्यारह मंथ का है, उसका जो वेट है वो पांच से आठ केजी के आसपास है, पांच से आठ केजी के आसपास है, तो उसको आपको चार सौ से, उसको आपको चार सौ से छह सौ एम एल पर डे देना है। चार सौ से छह सौ एम एल आपको पर डे देना है अगर बच्चा चार से ग्यारह महीने का है। और अगर बच्चा बारह महीने से ट्वेंटी थ्री मंथ का है, यानी दो, दो साल से थोड़ा कम अगर बच्चा है वहां पे, तो उसका जो वेट है वो आठ से ग्यारह किलो होगा। आठ से ग्यारह केजी अगर बेबी का वेट है। ये सारे क्राइटेरिया आपको मिक्स करने पड़ते हैं, ये भी देखना पड़ता है, ये भी देखना पड़ता है। इस कंडीशन में आप उसको दोगे छह सौ से आठ सौ एम एल पर डे। जो ओ आर एस दोगे वो छह सौ से आठ सौ एम एल है, वो आपको उसको ओ आर एस है ना वो पर डे दोगे। अगर बच्चा दो साल से और पांच साल के बीच में अगर उसकी एज है, दो से पांच साल के बीच में एज है, अगर उसको ग्यारह से सोलह के जी, ग्यारह से सोलह के जी अगर उसका वेट है, तो उसको आप आठ सौ से, उसको आप आठ सौ से बारह सौ एम एल पर डे के हिसाब से देंगे। आठ सौ से बारह सौ एम एल पर डे के हिसाब से देंगे। ये है मॉडरेट वाला। वो आपको पता है मॉडरेट को याद रखना थोड़ा डिफिकल्ट है, मॉडरेट वाला सबसे हार्ड है, इसलिए मैंने आपको मॉडरेट को अलग से लिखवाया बच्चों। ये से नो मॉडरेट का अगर अपन मैनेजमेंट करते हैं, मॉडरेट डिहाइड्रेशन का मैनेजमेंट करते हैं, अगर बच्चे की उम्र चार मंथ से कम है, पाँच केजी से वेट कम है, तो दो सौ से चार सौ एम एल पर डे दिया जाएगा। अगर बच्चा चार से ग्यारह महीने के बीच का है, और उस बच्चे का वेट 5 से 8 केजी के आसपास है तो उसको 400 से 600 एमएल पर डे में दिया जाएगा। अगर 12 महीने से 23 महीने का बच्चा है, उसकी वेट है वो 8 से 11 केजी के आसपास है तो उसको 600 से 800 एमएल पर डे के हिसाब से दिया जाएगा। अगर 2 से 5 साल का है, 2 ईयर टू 5 ईयर का है, तो 11 से 16 केजी उसका वेट हो जाएगा और उसको 800 से 1200 एमएल पर डे के हिसाब से आपको क्या देना है बच्चों, ओआरएस देना है। यस या नो? आपको क्या देना है, ओआरएस देना है। अब मैं बात करूं सीवियर डिहाइड्रेशन की, अब मैं बात कर लूं सीवियर डिहाइड्रेशन, यस या no? Severe dehydration, severe dehydration, body fluid, body fluid more than 10% loss. इसके अंदर टोटल बॉडी का जो फ्लूइड है वो 10% से ज़्यादा अगर बॉडी फ्लूइड लॉस हो जाता है तो उसको क्या बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं, सीवियर डिहाइड्रेशन बोलते हैं। और आपको पता है इसके अंदर आपको क्या देना पड़ता है, आईवी थेरेपी। उसको आईवी थेरेपी देते हैं। आईवी के अंदर जो सॉल्यूशन है वो मेनली कौन सा देते हो आप, आरएल सॉल्यूशन देते हो। ये से नो आरएल सॉल्यूशन देते हो। अगर बच्चे की एज, अगर बच्चे की जो एज है वो अगर लेस देन 1 ईयर है, ध्यान से सुनिएगा, अगर जो बच्चे की एज है लेस देन 1 ईयर है तो आप उसको 100 एम एल देंगे। क्या देंगे, 100 एम एल देंगे। दो तरीके से देंगे, एक बार में 30 एम एल देंगे और दूसरी बार है वो 70 एम एल देंगे। तो 30 और 70 है वो 100 एम एल हो गई। जो एक बार 30 देंगे वो 70 देंगे। यस या नो? फर्स्ट 1 आवर इसको जो 30 एम एल वाला है, जो इसका जो 30 एम एल वाला है वो फर्स्ट 1 आवर, फर्स्ट 1 आवर और ये जो 70 एम एल है वो नेक्स्ट 5 आवर। यानी आपको समझने की जरूरत है 100 एम एल अगर अपन को आईवी फ्लूइड देना है, जैसे आरएल देना है, तो 30 एम एल तो शुरुआत में जो शुरू का जो 1 आवर है उसी में कंप्लीट कर देनी है, और then जो 70 एम एल जो बाकी बची वो 5 आवर के अंदर आपको कंप्लीट करनी है, जब बच्चे की एज है वो 1 साल से छोटा हो। लेकिन अगर बच्चे की एज है वो अगर मोर देन 1 ईयर होगी, अगर 1 साल से ज़्यादा है, तो वही आपको 100 एम एल देना है, वही आपको 100 एम एल देना है, वही रेशियो रखना है, 30 एम एल वाला रखना है और 70 एम एल वाला रखना है। सिर्फ और सिर्फ क्या चेंज हो जाएगा बच्चों, टाइमिंग चेंज हो जाएगा। और जो मतलब टाइमिंग है वो शुरू ये 30 मिनट में देना है, 30 मिनट में यानी कि आधे घंटे में, और इसका भी 2.5 आवर, ये अढ़ाई घंटे में देना है, 2.5 आवर के अंदर ये देना है। ये इस तरीके से जो इसका सॉल्यूशन है वो इसको अपन को दिया जाता है। तो अपन ने शायद डिहाइड्रेशन और डायरिया दोनों के बारे में डिटेल में स्टडी कर चुके हैं, यस या नो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात तो करते हैं अपन लोग। कैपट सक्सीडेनम Resolve within. आपको पता है कैपल सक्सीडेनम और सिफेल हिमेटोमा दो कंडीशन होती है। Caput succedaneum and cephal haematoma दो कंडीशन होती है। एक के अंदर तो फ्लूइड का एक्यूमुलेशन हो जाता है और एक सूचर लाइन को क्रॉस करता है, एक सूचर लाइन को क्रॉस नहीं करता है। सिफेल हिमेटोमा के अंदर हिमेटोमा बन जाता है, ब्लड का वहां पे एक्यूमुलेशन होता है। कौन सा कब रिजोल्व हो जाता है, किसमें फ्लूइड भरता है, किसमें जो वेन्स वगैरह है वो जो आर्टरी वगैरह है वो फटती हैं, किसके अंदर हिमेटोमा बनता है। ये सिफेल हिमेटोमा और इसका कैपट सक्सीडेनम दोनों का आपको बहुत डिटेल वीडियो मेरा करवाया हुआ है, वहां पे जाके देख लीजिएगा। हर चीज को अपन इतना एक्सप्लेन कराने लगे जैसे डिहाइड्रेशन और उसको डायरिया को करवाया था, फिर तो मेरे हिसाब से एक क्लास में दो ही क्वेश्चन हो पाएंगे। ये से नो, बाकी ये क्वेश्चन कभी फिर से मौका पड़ा तो अपन इसको एक बार फिर से डिटेल से देखेंगे। तो इसके अंदर जो कैपट सक्सीडेनम है बच्चों, वो आपको पता है एक वीक के अंदर रिजोल्व हो जाता है, एक वीक के अंदर ये मतलब रिजोल्व हो जाता है। ये एक नॉर्मल कंडीशन वाली है। सिपेल जो हिमेटोमा है, सिपेल जो हिमेटोमा है उसको ज़्यादा टाइम लगता है, उसको टाइम लगता है एक से डेढ़ महीने के आसपास उसको टाइम लगता है, लेकिन ये सात दिन में हो जाता है। ये एक नॉर्मल कंडीशन है। यानी कि सिफेल हिमेटोमा और कैपेट सक्सीडेनम के बीच में अगर अपन बोलें तो caput succedaneum is the normal condition and cephal haematoma है वो उससे क्या है, सीवियर कंडीशन है। सिफेल हिमेटोमा के अंदर ट्रीटमेंट या मैनेजमेंट की जरूरत पड़ती है। कैपेट सक्सीडेनम हो ऑटोमेटिक रिजोल्व हो जाता है, इसमें किसी भी प्रकार का, किसी भी प्रकार की सर्जरी की आवश्यकता नहीं पड़ती, किसी प्रकार की मेडिसिन, किसी प्रकार के कोई भी मैनेजमेंट की आपको वहां पे जरूरत नहीं पड़ती है। तो इसका राइट आंसर था seven days. Reddish discolouration of area over the skin new, कह रहा है कि न्यू बॉर्न के किसी भी एरिया के अंदर अगर रेडिश डिस्कलरेशन हो, लाल कलर के ऐसे निशान आपको दिखे तो वो क्या है बच्चों, वो है नेविस फ्लेमिस। वो क्या है, नेविस फ्लेमिस। आपको पता है लेनुगो क्या होता है, आपको पता है ये लेनुगो क्या होते हैं, फाइन हेयर होते हैं, वर्निक्स केसियोसा एक चीजी सबस्टांस होता है। मिलिया आपको पता होना चाहिए, नहीं पता है तो इसका आपको याद करके आना कि मिलिया क्या होता है। ये से नो, ये भी एक तरीके का पिगमेंटेशन होता है, इतना मैं आपको बता देता हूँ। ये से नो, तो ये कह रहा है कि जो रेडिश डिस्कलरेशन है उसको बोलेंगे नेविस फ्लेमस बोलते हैं उसको। ये से नो नेविस फ्लेमस बोलते हैं। ये बर्थ मास्क होते हैं बच्चों, ये बर्थ मार्क्स होते हैं। आपको पता है बहुत सारे बर्थ मास्क होते हैं। ये एक नॉर्मल कंडीशन है, ये एक नॉर्मल कंडीशन है। कुछ दिन बाद में ये हट जाएगा, कुछ दिन बाद में ये रेडिश डिस्कलरेशन हट जाएगा। अगर नहीं भी हटा तो जीवन में इसकी कोई ज़्यादा बड़ी दिक्कत होगी नहीं, ये ऑटोमेटिक हट जाएगा, इसको किसी भी ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं है, या फिर ये कोई भी प्रकार की डिजीज नहीं है, ये कोई भी प्रकार की डिजीज नहीं है, ये एक बर्थ मार्क्स है। ये से नो, ये क्या है, एक बर्थ मार्क्स है। समझ में आ गई बात? ये क्वेश्चन आया हुआ है, याद रख लीजिएगा। डी इसका राइट आंसर जो मैंने बताया था। Six, which structure separate the right and left atrium. देखिए समझ लीजिएगा यहाँ पे, ये अपन हार्ट की बात कर लेते हैं। जब ये राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम की बात कर रहा है तो आपको पता होना चाहिए ये तो क्या है, राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम। मैंने वैसे भी आपको एसाइनोटिक साइनोटिक डिजीज के अंदर, कंजेनाइटल हार्ट डिजीज में, सीएचडी में बहुत बार ये डायग्राम आपको देखने को मिला होगा, बहुत बार पढ़ा है। तो ये कह रहा है कि राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम को, राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम को सेपरेट करने वाली ऐसी संरचना होती है जो अलाउ करती है बाईपास किसको, फिटल ब्लड की, फिटल सर्कुलेशन की बात हो रही है कि फिटस का जब सर्कुलेशन होता है, फिटल सर्कुलेशन के अंदर right and left right and left atrium के अंदर ऐसी कौन सी संरचना है जो उसको आपस में सेपरेट करती है और लंग्स को बाईपास करती है, लंग्स को बाईपास कर, आपको पता है, आपको पता है कि वो जो चीज है वो है कौन सी बच्चों, वो जो चीज है वो है फोरामेन ओवल। जो राइट आंसर क्या जाएगा आपका, फोरामेन ओवल। आप सभी लोग जानते हैं फोरामेन ओवल है वो राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम के बीच में एक कनेक्शन होता है, क्योंकि आपको पता है कि फिटल लाइफ के अंदर लेफ्ट साइड के अंदर फिटल लाइफ, फिटल लाइफ के अंदर राइट साइड का जो राइट, राइट साइड का जो प्रेशर है वो इंक्रीज होता है, इसकी वजह से राइट साइड का जो ब्लड है वो लेफ्ट साइड की तरफ मूव करता है। ये सुनो तो यहाँ पे एक अब नॉर्मल ओपनिंग होती है फिटल लाइफ में, तो इसको अपन नॉर्मली मानते हैं, तो एक नॉर्मली एक ओपनिंग होती है जिसको बोला जाता है फोरामेन ओवल। जैसे नो इसका जो राइट आंसर था वो था आपका ए, और उसको बोलेंगे फोरामेन ओवल। ये से नो समझ के बाद अब अपन जब इतनी बात कर ली तो अपन फिटल सर्कुलेशन की बात कर लेते हैं। तो फिटल सर्कुलेशन के बारे में वैसे तो बात हुई है, लेकिन मैं बताऊं कि आपको पांच स्ट्रक्चर एक्स्ट्रा देखने को मिलती है। फाइव स्ट्रक्चर, फाइव स्ट्रक्चर आपको फिटल लाइफ में सर्कुलेशन में अलग प्रकार की दिखती है। फाइव स्ट्रक्चर के अंदर आता है वो आती है अम्बिलिकल आर्टरी। क्या आती है बच्चों? Umbilical artery. फिर आती है अम्बिलिकल वेन। ये सभी लोग आप जानते हैं umbilical artery, umbilical vein, ductus venosus. क्या आता है बच्चों? डक्टस विनोसस। यस या नो? Then आता है फोरामेन ओवेल, फोरामेन ओवेल, और then आता है डक्टस आर्टियोसस, डक्टस आर्ट्रियोसस। आपको पता है ये पांचों स्ट्रक्चर, ये पांचों स्ट्रक्चर बर्थ के बाद में आपको नहीं दिखाई देती है। ये पांचों स्ट्रक्चर है वो बर्थ के बाद में आपको नहीं दिखाई देती हैं। ये से नो तो अम्बिलिकल आर्टरी आपको पता है, अम्बिलिकल आर्टरी जो है, अम्बिलिकल आर्टरी है वो आपको पता है संख्या में दो होती है बच्चों, अम्बिलिकल वेन है वो संख्या में एक होती है। ये चीज आप ध्यान में रख लेना। इसके कुछ, इसके कुछ मतलब रेमिनेंट बचते हैं। मीडियन अम्बिलिकल लिगामेंट, ये से नो अम्बिलिकल आर्टरी की वजह से, वो जो अम्बिलिकल वेन है लिगामेंटम टेरिस, Ligamentum teres, ligamentum teres. फिर आ गया ductus venosus, ligamentum venosum, ligamentum venosum, ligamentum venosum. फिर आ गया foramen ovale, fossa ovalis, fossa ovalis. Then आगे लास्ट वाला आ गया ductus arteriosus, ligamentum arteriosum, ligamentum arteriosum, ligamentum arteriosum. ये पांच स्ट्रक्चर हैं जो आपको फीटल लाइफ में देखने को मिलती है। यस या नो? अब आपको पता है इसकी फंक्शनल क्लोजिंग है वो तुरंत हो जाती है, लेकिन जो एनाटॉमिकली जो क्लोजिंग है वो सबकी अलग-अलग होती है। एनाटॉमिकली जो क्लोजिंग है अम्बिलिकल आर्टरी और जो अम्बिलिकल वेन है, अम्बिलिकल आर्टरी और जो अम्बिलिकल वेन है इसकी जो क्लोजिंग होती है दो से तीन महीने में होती है, टू टू थ्री मंथ। ध्यान देने का, इसकी जो एनाटॉमिकली क्लोजिंग है दो से तीन महीने में होती है। उसके बाद में डक्टस विनोसस जो होता है, डक्टस विनोसस जो होता है बच्चों, उसकी हो जाती है सेवन डेज में। कितने दिन में? सेवन डेज में। उसके बाद जो फोरामेन ओवेल है, फोरामेन ओवेल है इसकी सबसे लास्ट में होती है, इसकी होती है बच्चों वन ईयर में। यस या नो? किसमें होती है? वन ईयर में, एक साल में। और जो डक्टस आर्टेरियोसस है उसकी होती है दस से इक्कीस दिन में। कितने दिन में? दस से इक्कीस डेज में। और इसके जो रेमिनेंट बचते हैं वो बचता है अम्बिलिकल आर्टरी का मीडियन अम्बिलिकल लिगामेंट बचता है, अम्बिलिकल जो वेन होती है उसका लिगामेंटम टेरिस बचता है, अम्बिलिकल विनोजम जो, जो आपका डक्टस विनोसस है उसका लिगामेंटम विनोजम बचता है, फोरामेन ओवेल है फोसा ओवेलिस बोलते हैं, डक्टस आर्टेरियोसस है लिगामेंटम आर्टेरियोसम बोलते हैं। यस या नो? इसकी फंक्शनल क्लोजिंग तुरंत हो जाए, जैसे अपन अम्बिलिकल कॉर्ड की कटिंग करते हैं इसकी फंक्शनल क्लोजिंग यानी ये जो फंक्शन करना बंद कर देते हैं वहां पे। यस या नो? क्योंकि अम्बिलिकल कॉर्ड को काट दिया तो इसको ब्लड सप्लाई उधर से मिलेगी ही नहीं। अम्बिलिकल आर्टरी और अम्बिलिकल जो वेन है उसकी एनाटॉमिकली क्लोजिंग है वो दो से तीन महीने में होती है। डक्टस विनोसस जो है, डक्टस विनोसस की सात दिन में होती है, फोरामेन ओवेल की एक साल में होती है, डक्टस आर्टेरियोसस की दस से इक्कीस दिन के अंदर होती है। यस या नो? ये आपको समझ में आ गया। अब आते हैं अपन क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। अब आते हैं अपन बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन की, कह रहा है कि ओम्फोसिल क्या है, ओम्फेलोसील क्या होता है। ओम्फेलोसील आपको पता होना चाहिए कि जो एब्डोमेन कैविटी जो ऑर्गन है वो अम्बिलिकस के थ्रू बाहर की तरफ प्रोड्यूस हो जाते हैं, उस कंडीशन को, उस कंडीशन को ओम्फेलोसील कहा जाता है। गैस्ट्रोचेसिस एंड ओम्फेलोसील दो प्रकार की कंडीशन वहां पे होती है। यस या नो? गैस्ट्रोचेसिस एंड ओम्फेलोसील दोनों कंडीशन होती है। तो इसका जो राइट आंसर जाएगा वो आपका सी जाएगा बच्चों, राइट आंसर जाएगा वो आपका सी जाएगा। पहले तो ओम्फेलोसील, दूसरा गैस्ट्रोचेसिस।
गैस्ट्रोचेसिस, यस या नो। दूसरा क्या है? गैस्ट्रोचेसिस। अब बात करता हूं, देखिए एक तो होगी गैस्ट्रो, गैस्ट्रोचेसिस और दूसरी जो अपन देख रहे थे वो है ओम्फेलोसील। ओम्फेलोसील, यस या नो। गैस्ट्रोचेसिस और ओम्फेलोसील, समझ में आ गई बात। अब जो गैस्ट्रोचेसिस है वो, वो जो एब्डोमेन कैविटी के जो ऑर्गन है, जो ऑर्गन है कौन से बच्चों, एब्डोमेन कैविटी के, एब्डोमेन कैविटी के जो ऑर्गन है वो आपको पता है कि अम्बिलिकस से साइड से, side of umbilicus, side of umbilicus से निकलते हैं, साइड ऑफ अम्बिलिकस से निकलते हैं और इसके ऊपर कोई प्रकार की कवरिंग नहीं पाई जाती है, नो कवर, इसके ऊपर किसी प्रकार की कवरिंग नहीं पाई जाती है। लेकिन वही जो ओम्फेलोसील है, जो ओम्फेलोसील है उसके अंदर जो ऑर्गन्स का प्रोट्रूजन होता है, जो ऑर्गन का प्रोट्रूजन होता है वो अम्बिलिकस के द्वारा होता है। जो अम्बिलिकस होता है उसके अंग, अंदर से होता है किसका, ऑर्गन का प्रोट्रूजन एब्डोमेन कैविटी का। और ये जो है ये क्या रहते हैं, कवर रहते हैं। ये डिफरेंस है, ये डिफरेंस है। डिफरेंस गैस्ट्रोचेसिस एंड ओम्फेलोसील दोनों एब्डोमेन वाल डिफेक्ट है। जो एब्डोमेन वाल डिफेक्ट है उसकी दो कंडीशन होती है जिसमें गैस्ट्रोचेसिस एंड ओम्फेलोसील कहा जाता है। ओम्फेलोसील के अंदर अम्बिलिकस के द्वारा, ओम्फेलोसील के अंदर अम्बिलिकस के द्वारा, ओम्फेलोसील के अंदर अम्बिलिकस के द्वारा एब्डोमेन कैविटी के ऑर्गन का प्रोट्रूजन होना, बाहर की तरफ निकालना ओम्फेलोसील कहलाता है। सील मतलब सील याद रख लेना कि उसके ऊपर एक कवरिंग रहती है, यानी उसके ऊपर सील रहती है। सील किस में रहती है, जिस नाम के आगे ओम्फेलोसील है उसी में सील रहती है, यानी कि ये ऑर्गन है वो किसी मेम्ब्रेन से कवर रहते हैं। लेकिन वही कंडीशन गैस्ट्रोचेसिस है, उसमें ऑर्गन है वो आपके अम्बिलिकस के जस्ट पास से निकलेंगे, अम्बिलिकस के पास से ऑर्गन निकलेंगे और उसके ऊपर किसी भी प्रकार की कोई कवरिंग नहीं होगी। इस कंडीशन को गैस्ट्रोचेसिस कहा जाता है। तो अपना जो क्वेश्चन था उसका राइट आंसर सी होगा। और इसने ओम्फेलोसील पूछा है तो कह रहा है कि ऑर्गन का प्रोट्रूजन हो जाता है कहां पे, opening of the abdomen wall. ये से नो, समझ में आ गई बात। चलिए नेक्स्ट वन अगर आठ number question, which of the following is the best route of drug administer in the newborn baby. ये कह रहा है कि चारों में से बेस्ट रूट कौन सा होता है, चारों में से बेस्ट रूट क्या होता है, तो बेस्ट रूट होता है बच्चों वो होता है अम्बिलिकल वेन. तो B is the right answer. जो अम्बिलिकल वेन जो होती है वो क्या होती है, बेस्ट रूट होती है। यस या नो, आईवी लाइन के लिए अम्बिलिकल रूट है वो बेस्ट रूट होती है। तो इसका राइट आंसर क्या जाएगा आपका, राइट आंसर इसका बी होगा, अम्बिलिकल वेन. यस या नो, अम्बिलिकल वेन होगा। आपको पता है कि इंट्रा ओसियस भी दिया जाता है, क्या इंट्रा इंट्राओसियस भी दिया जाता है, इंट्राओसियस भी दिया जाता है बच्चों। लेकिन इंट्राओसियस जो है उसकी एक मतलब कंडीशन जो अपर जो टीबिया होती है, इंट्राओसियस मतलब बोन में जो अपर जो टीबिया होती है वहां से इंट्राओसियस भी इसके अंदर आपको दिया जाता है। जब बच्चे में सीवियर डिहाइड्रेशन हो, ये किस कंडीशन में देते हैं, जब बच्चे के अंदर सीवियर डिहाइड्रेशन की कंडीशन हो, जब बच्चे के अंदर सीवियर डिहाइड्रेशन कंडीशन हो, बच्चा शोक में जा रहा हो, आईवी आईवी लाइन नहीं मिल रही हो, वीनस मतलब वेन जो आईवी लाइन है वो वहां पे नहीं मिल रही हो, और अगर बच्चे की एज है वो लेस देन थ्री ईयर हो, जो एज है बच्चे की वो क्या हो, लेस देन थ्री ईयर हो, तो इस कंडीशन के अंदर इंट्राओसियस भी देते हैं। इंट्राओसियस जो होता है आपको पता है बोन के द्वारा दिया जाता है, कहाँ से देते हैं, अपर टीबिया के द्वारा देते हैं। किस कंडीशन में देते हैं, बच्चे की उम्र तीन साल से कम हो, सीवियर डिहाइड्रेशन हो, बच्चा शोक में जा रहा हो, आपको आईवी लाइन नहीं मिल रही हो, ये सारी जो कंडीशन है उसके अंदर आपको क्या दिया जाता है, इंट्राओसियस दिया जाता है। लेकिन जो क्वेश्चन आएगा बेस्ट रूट, जो बेस्ट रूट आपको सबसे बेस्ट रूट कौन सा बताना है, अम्बिलिकल जो वेन है वो क्या होता है, बेस्ट रूट होता है। अम्बिलिकल जो वेन होता है वो क्या होता है बच्चों, best route. Nova question, what is the most common cause of seizure. Seizure का जो मोस्ट कॉमन आपको पता है, hypoxia is the most common cause of seizure. Hypoxia जो है वो मोस्ट कॉमन कॉज होता है किसका, सीजर का। ये no Nal blue sulphate test to detect, ये कह रहा है कि Nal blue sulphate test to detect, ये जो टेस्ट है वो किसको डिटेक्ट करता है, ये आपकी लंग मैच्योरिटी को डिटेक्ट करता है। ये से नो, ये आपकी लंग मैच्योरिटी को डिटेक्ट करता है। समझ, ये सर्फेक्टेंट है, ये क्या है, एक तरीके का सर्फेक्टेंट। ये सर्फेक्टेंट आपको पता है, सर्फेक्टेंट आपको पता है लंग मैच्योरिटी को डिटेक्ट करता है। तो Nal Nal blue surfactant test कहते हैं उसको, जो सर्फेक्टेंट की जो सर्फेक्टेंट के लिए किया जाता है और वो लंग्स मैच्योरिटी को क्या करता है, प्रभावित करता है। ये से नो लंग्स मैच्योरिटी के लिए सर्फेक्टेंट जो है, सर्फेक्टेंट का जो फॉर्म है, यानी कि सर्फेक्टेंट कब स्टार्ट हो जाते हैं, सर्फेक्टेंट का बनना बॉडी में कब स्टार्ट हो जाता है, 20 वीक ऑफ जेस्टेशन। याद रखना 20 वीक ऑफ जेस्टेशन, जब मदर को 20 वीक की प्रेगनेंसी हो जब भी सर्फेक्टेंट बनना स्टार्ट हो जाता है। ये से नो उसके लिए टेस्ट किया जाता है नील ब्लू। ये से नो सर्फेक्टेंट कब बनते हैं बच्चों, 20 वीक पे बनते हैं। ये एमनियोटिक फ्लूइड में, ये एमनियोटिक फ्लूइड में कब दिखाई देते हैं, ये एमनियोटिक फ्लूइड के अंदर आपको 28 वीक पे दिखाई देते हैं। और 28 वीक पे आपको पता है, ये आपको पता है लेसिथिन एंड स्फिंगोमाइलिन दो प्रकार के सर्फेक्टेंट होते हैं जो लंग मैच्योरिटी के लिए देखे जाते हैं। ये से ना उसको ये टेस्ट के नाम से जाना जाता है। तो जो इसका जो इसका जो मतलब एमनियोटिक फ्लूइड में 28 वीक पे जो रेशियो होगा वो क्या होगा बच्चों, दो अनुपात एक का इसका रेशियो होगा। तो एमनियोटिक फ्लूइड में सर्फेक्टेंट 28 वीक पे मिलते हैं, ध्यान रखना। ये से नो बत्तीस वीक की बात करें, उसके बाद में बत्तीस वीक पे एक अनुपात एक हो जाता है, इसका जो मतलब रेशियो एक अनुपात एक हो जाता है छत्तीस वीक पे। छत्तीस वीक पे आपको पता है वापस दो अनुपात एक हो जाता है जो इसका नॉर्मल होता है। लेसिथिन एंड स्फिंगोमाइलिन नॉर्मली कितना होना चाहिए? दो अनुपात एक होना चाहिए। जो आपका छत्तीस तभी हो, तभी कहते हैं सात महीने का बच्चा यानी सात सौ अट्ठाईस सेवन मंथ का बच्चा जी जाता है, क्योंकि नॉर्मल जो सात महीने के अंदर जो लेसिथिन और जो स्फिंगोमाइलिन जो सर्फेक्टेंट है वो नॉर्मल अवस्था में होते हैं। कितने होते हैं? दो अनुपात एक। तो वहां पे लंग्स में कोई ज्यादा दिक्कत नहीं आती है। लेकिन यही यही सर्फेक्टेंट बत्तीस वीक पे जाके इसका जो रेशियो है वो थोड़ा सा गड़बड़ा जाता है, एक अनुपात एक हो जाता है। तभी कहते हैं कि सात महीने का बच्चा जी जाएगा लेकिन आठ महीने का नहीं जीता, आठ चौक बत्तीस और फिर नौ महीने का नौ चौक छत्तीस, तो मतलब नौ महीने के नाइन मंथ की जब प्रेगनेंसी हो जाती है तभी डॉक्टर बोलते हैं नौवें महीने में, आठ महीने कंप्लीट होने के बाद नौवें महीने के अंदर एंट्री करने के अंदर कोई प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी। वो इसीलिए बोलते हैं कि वहाँ पे जो लेसिथिन एंड जो स्फिंगोमाइलिन जो सर्फेक्टेंट है उसका अनुपात वापस से दो अनुपात एक हो जाता है और ये अनुपात क्या होता है? नॉर्मल होता है। ये अनुपात क्या होता है? नॉर्मल होता है। तो आपके सामने राइट आंसर क्या है? लंग्स की मेच्योरिटी को देखा जाता है। ये आपका राइट आंसर था, B is the correct answer. इसी तरीके से Vinayak Nursing Academy के साथ में जुड़े रहिएगा, अपने विश्वास अपने विश्वास को बनाए रखिएगा बच्चों, अपने विश्वास को बनाए रखिएगा। कोई भी इंस्टीट्यूट हो सभी अपने तरीके से अच्छे ही होते हैं। किसी भी एक इंस्टीट्यूट पर ट्रस्ट कीजिएगा, nursing officer बनने के सपना है जो आपका कंप्लीटली साकार हो जाएगा अगर आप किसी भी एक इंस्टीट्यूट के साथ में जुड़े रहते हैं। धन्यवाद।